Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बैंक Nifty और Nifty का प्री मार्केट एनालिसिस करेंगे। चार नवंबर है आज, लेकिन उससे पहले यूएस मार्केट और एफआईआई डीआईआई की एक्टिविटी पर नज़र मारेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर देखा जाए तो नैस्डैक कंपोजिट अपने आ, मतलब पॉजिटिव में है, पॉइंट एट परसेंट यानी कि अस्सी दशमलव आठ परसेंट की यहाँ पर तेज़ी है, एक सौ चवालीस पॉइंट बढ़कर ये बंद हुआ है। डाउ जोन्स की बात करें तो यहाँ पर भी पॉइंट सिक्स नाइन यानी कि लगभग पॉइंट सेवन परसेंट ये भी अप है और पॉजिटिव मार्केट है। लेकिन यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज़ हुई है, वो हुई है एफआईआई और डीआईआई के रवैये को लेकर। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं, एफआईआई तो लगातार निगेटिव बन रहे हैं, इन्होंने एक नवंबर को भी दो सौ ग्यारह करोड़ की सेलिंग की थी, लेकिन डीआईआई की तरफ से हमें पहली बार यहाँ पर सेलिंग देखने को मिली और वो भी तीन सौ सतहत्तर करोड़ की। ठीक है, डीआईआई ने एक महीने में शायद पहली बार होगा जब सेलिंग की है। तो अब हमें डीआईआई के रुख को देखना है कि यानी कि ये लोग क्या करना चाहते हैं। अगर डीआईआई सेल करेंगे तो मार्केट नीचे जाएगा और एफआईआई तो पहले से ही सेल कर रहे हैं। अगर डीआईआई इनके फेवर में आ जाते हैं, यानी कि अब ये हिम्मत नहीं करते हैं ऊपर चलने की, तो मार्केट में गिरावट आएगी। अब चलिए हम इंट्राडे की बात कर लेते हैं। हालांकि इतनी छोटी सी सेलिंग से कोई इतना ज़्यादा इम्पैक्ट तो पड़ता नहीं है। यहाँ पर ये नेट में है, कुछ बाय करते हैं कुछ सेल करते हैं, तो डीआईआई की तरफ से नेट में माइनस तीन सौ सतहत्तर करोड़ की सेलिंग देखने को मिली। अब चलिए हम बाकी चीज़ें देख लेते हैं इंट्राडे में किस तरीके का मार्केट बिहेव कर सकता है। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं, इक्यावन आठ सौ और बावन हज़ार ये दो लेवल हैं जिस पर सेलिंग की पोजीशन बनी हुई है। इक्यावन हज़ार और इक्यावन पाँच सौ दो लेवल हैं जिस पर बाइंग की पोजीशन बनी हुई है। इस बार मार्केट ने जो रेजिस्टेंस लिया है वो इक्यावन आठ सौ से लिया है और इक्यावन आठ सौ से रेजिस्टेंस लेने का मतलब ये हो गया कि कहीं ना कहीं अब या तो आज के डेट में मार्केट बावन हज़ार जाकर तब वापस आएगा, एक तो ये पॉसिबिलिटी बनती है। अगर मार्केट अभी इसी रेंज को बिहेव करता है या इसी रेंज के हिसाब से करता है ट्रेड तब, अदरवाइज जैसा पोजीशन यहाँ पर है, अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाता है और नीचे ही चलना शुरू कर देता है तो उस कंडीशन में हम इक्यावन हज़ार के लेवल को आज ब्रेक होते हुए भी देख सकते हैं, जैसा कि अभी यहाँ पर माहौल है, वो हम केवल डीआईआई के बेसिस पर बोल रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से यूएस का मार्केट बिहेव कर रहा है, यानी कि ये तो पॉजिटिव है, एफआईआई का डाटा भी इतना निगेटिव नहीं है, यहाँ पर हज़ार दो हज़ार करोड़ की सेलिंग नहीं है, बस सौ दो सौ तीन सौ करोड़ की सेलिंग है। टोटल भी मिला दें तो पाँच सौ करोड़ की सेलिंग है। जबकि हमने देखा पिछले दिनों में यहाँ पर एक ही दिन में एफआईआई भी पाँच हज़ार आठ सौ करोड़ की सेलिंग करके गई, डीआईआई तीन हज़ार पाँच सौ करोड़ की खरीदारी करके गए। उससे पिछले देखा जाए तो चार हज़ार छः सौ करोड़ की, डीआईआई चार हज़ार पाँच सौ करोड़ की। तो इस हज़ारों करोड़ में जब बाइंग सेलिंग हो रही है तो दो सौ तीन सौ करोड़ में बाइंग सेलिंग से कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता।
तो यहाँ पर इंट्राडे में मार्केट ज़्यादातर पॉजिटिव रह सकता है, क्योंकि इक्यावन छः सौ के आसपास मार्केट है, पाँच सौ से अभी बस रेजिस्टेंस मतलब ऊपर चला है। तो आज की डेट में हमें इक्यावन आठ सौ, बावन हज़ार और हो सकता है कि बावन दो सौ का भी लेवल ब्रेक होता हुआ नज़र आए। Nifty में अगर बात करें तो कुछ ऐसी ही सिचुएशन Nifty में भी है। चौबीस दो सौ या चौबीस हज़ार पर जो बायर्स हैं वो अच्छे प्रॉफिट में हैं, तो मार्केट नीचे तो आने के चांसेस कम लग रहे हैं। हालांकि एक सिचुएशन ये बन सकती है कि गैप डाउन मार्केट ऊपर हो और इन बायर को निकाले और ऊपर चले, लेकिन ज़्यादातर कंडीशन ये है कि या तो फ्लैट या हल्का फुल्का गैप अप। यहाँ पर मार्केट अगर ओपन होता है तो सबसे पहले हमें जो रेजिस्टेंस नज़र आ रहे हैं, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट लेवल नज़र आ रहे हैं इस चार्ट में, एक तो चौबीस चार सौ के आसपास का ये एक लेवल है जिसको कल मार्केट ने टेस्ट किया था। चौबीस चार सौ का ये लेवल है, यहाँ तक मार्केट आ सकता है। इसके बाद चौबीस पाँच सौ का एक लेवल है जिसको मार्केट जो है इंट्राडे में फर्स्ट हाफ में हो सकता है कि कवर करने की कोशिश करे। तो उस कंडीशन में गैप अप या हल्का फुल्का फ्लैट के आसपास ओपन होकर मार्केट ऊपर चलेगा। और यहाँ पर हम जो ज़्यादा मतलब सिचुएशन दिखाई देगी वो लगभग हमें इसी लेवल के आसपास ज़्यादा दिख रही है, चौबीस पाँच सौ। चौबीस पाँच सौ अगर लेवल ब्रेक होता है तो फिर मार्केट चौबीस छः सौ और चौबीस आठ सौ तक का जो सफ़र है वो तय कर सकती है। लेकिन उतनी बड़ी उम्मीद यहाँ पर नहीं लग रही, क्योंकि यूएस मार्केट भी लगभग पॉइंट एट परसेंट के आसपास ही अप है। आज की डेट में चौबीस पाँच सौ का सफ़र थोड़ा लंबा है, यहाँ तक जाने की चांसेस कुछ कम है। और ये एक अच्छा रेजिस्टेंस एरिया भी है चौबीस आठ सौ से पच्चीस हज़ार। तो इसके बीच देखते हैं मार्केट यहाँ तक पहुँचने की कोशिश करता है या फिर यहीं चौबीस तीन सौ चार सौ के आसपास से ही चौबीस पाँच सौ से नीचे से ही वापस निकल जाता है। तो ये चौबीस चौबीस हज़ार एक सौ, चौबीस दो सौ पर अच्छी सपोर्ट है और चौबीस आठ सौ, चौबीस पाँच सौ, चौबीस आठ सौ और पच्चीस हज़ार पर एक बढ़िया रेजिस्टेंस है जिसके बीच में मार्केट आज हमें घूमता हुआ नजर आ सकता है। फेस्टिव सीजन ऑफ हो चुका है, तो अब देखते हैं मार्केट किस तरफ का रुख करता है। क्या यहाँ से F I I D I I मिलकर या मार्केट जो है वो पॉजिटिव मूवमेंट में चलता है या फिर निगेटिव चलता है। आज का दिन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guuide.